हाँ बोर्ट पे ध्यान देना हमारा adjustment number continue में 8 है और adjustment number 8 का क्या है आपका interest on capital सबसे पहले interest on capital होता क्या है हमारे लिए liability खर्चा होता एक तरीके से जैसे कि आपको पता है कि हम अगर Mr. A की बात करें अगर Honor है अगर Mr. A Honor है हमारा बिल्कुल आसान तरीके से समझो और यह Business है तो आपने Principal, Adjunction इन सब में देख रखा है कि Separate Business Entity इसके अंदर क्या होता है कि Honor अलग होता है और Business अलग होता है अगर इसने Business को पैसे दिये है, Honor ने अगर Business को पैसे दिये है तो इस Process को हम बोलता है इसने Capital Invest किया है अब यह दोनों अलग-अलग है, Business एक अलग है, Honor एक अलग है अब इसने जब Business में मान लो एक लाख रुपे लगाया है और यह चाहता है कि मुझे इस Capital के उपर Interest भी मिले तो यह जो Interest चाहता है कि इसे मुझे Interest मिले तो वो होगा Interest on Capital तो यह Business से Demand करेगा Interest on Capital तो Business इसको देगा Interest on Capital तो देगा जब Business तो Business के लिए माना जाता है यह Expense अगर Business ने नहीं दिया और Normally Business कभी भी देता नहीं है Honor को सिर्फ एक तसलिह हो जाता है कि मेरा Capital पहले 1,00,000 था और 10% मैं Demand कर रहा हूँ तो मुझे 10,000 देगा तो Business बोलता है मैं Finally दे दूँगा तो फिर Honor क्या बोलेगा सर ठीक है आप Finally मुझे दे दोगे तो पहले तो मैंने 1,00,000 लगाया ही था किस से बात करी इसने बिजनस से बिजनस से जो बात करा है इसने क्या बोला कि आपको Finally 1,00,000 रुपे तो मैं दे रखा है मैंने तो और कितने देने बोला 10,000 भी आज का भी तो Business क्या बोलता है ठीक है मेरे उपर लाइबिली ती कितने का हो गया एक लाग और उस लाइबिली ती का नाम भी Capital ही माना जाएगा 1,00,000 रुपे Capital और 10,000 रुपे इंटरसें Capital यानि इंटरसलन Capital क्या होगा उसके Capital में एड हो जाएगा तो Entry देखो एक तो इसके लिए Expense से तो expense पी एंडल के debit में चला जाएगा और interest on capital से capital क्या हो जाता है ओनर का बढ़ जाता है यहाँ पे payment कभी नहीं दिया जाता सिर्फ entry करते हैं हमें हाँ पे तो यहाँ पे entry अगर हम देखें तो interest on capital का क्या करना होगा दो जगह गीवन हो सकता है हमें यह जैसे कि मैं हर बार इसी तरीके से करता हूँ जाकर दिक्कत ना हो एक हो सकता है trial balance में trial balance में हो सकता है और अगर मैं trial balance की बात करूँ तो trial balance की आपको अच्छे से पता है कितनी entry करते हैं अगर trial balance में हुआ तो nature जाएगा P&L के debit side P&L के debit side जाएगा बस यह एक क्या हमारा है expense लेखिन अगर adjustment में हुआ तो adjustment में हुआ तो आपको पता है कि दो entry करना पड़ेगा और दो entry कहां कहां लेके जाएंगे हम इसको एक लेके जाएंगे हम profit and loss में debit side यानि two side में और second entry चला जाएगा हमारे add-in capital add-in capital जो कि कहां जाएगा balance sheet में तो add-in क्या हो जाएगा हमारा capital हो जाएगा और हमेशा जो interest on capital गीवन होगा amount भी गीवन हो सकता है लेकिन in the terms of percentage भी गीवन हो सकता है तो percentage कैसे apply करेंगे मानलो आपको पहले से capital दे रखा है एक लाख और question adjustment में demand करेंगे 10% interest on capital तो इसी एक लाख रुपे पर आपको interest on capital निकालना पड़ेगा तो ये adjustment number था हमारा 8 interest on capital एक और adjustment देखते है adjustment number 9 ये है interest on drawing interest on drawing अब question होता है sir interest on drawing का nature क्या है बताओ income interest on drawing का nature क्या होता है क्योंकि business को honor से ब्याज लेना होता है इसमें तो interest on drawing हमारा income है तो ये भी दो जग़े given हो सकता है या तो given हो सकता है हमारा trial balance में trial balance में given हो सकता है आपका या given हो सकता है हमारा कहां adjustment में अगर मैं trial balance की बात करूं तो trial balance में जब given होगा तो trial balance income है तो इसलिए हम इससे दिखाएंगे तो P&L में लेकिन दिखाएंगे credit side adjustment की बात करें तो दो entry करेंगे एक तो हो जाएगा हमारा P&L के credit side second entry कहां दिखाएं sir second entry balance sheet में होगा और यह हो जाएगा less from capital एक तो यह हो सकता है या पहले हम drawing में add कर दें और फिर जाके क्या करें उसे less कर दें ultimately interest on drawing है ultimately less ही होना है तो less from capital adjustment number यह था हमारा 9 तो इससे related question number 3 अभी जो हमने किया था और 3 के अंदर अगर आप ध्यान से देखो तो 3 के अंदर adjustment number कौन सा था हमारा झाल झाल